जय भारत माता की, इंकलाब, यही जय श्री राम। इससे हम ये बता रहे हैं, ये अच्छी बात है कि हमारे लोगों को आईना दिखा रहे हैं कि जय श्री राम और भारत माता की जय कर देने से सब कुछ सही हो जाता है, हमारे पीछे दलितों को न्याय मिल जाता है, हमारे पीछे दलितों को कांवर ले जाने से यात्रा, कांवर यात्रा करेंगे, हाँ, नवरात्रि का पूरे नौ दिन व्रत रहेंगे, जब कमाएंगे नहीं, छठ है, देखिए हमारे जितने पीछे दलित है ले लेके दौड़ा, अपना बिजनेस छोड़ के, अपनी कमाई छोड़ के, अपना घर परिवार छोड़ के भूखे प्यासे मर रहे हैं। चंद्रशेखर जी हों, चाहे मंडल साहब हों, हाँ, चाहे अब तो जिग्नेश मेवानी और तमाम बड़े-बड़े नेता कन्हैया और हार्दिक पटेल, सभी लोगों से बातचीत हो रही। इस बार का जो आंदोलन होगा बहुत विशाल आंदोलन होगा और डंके की चोट पे होगा। इनको बताएंगे हम, ये लोग कभी संविधान नहीं माने, ये आरएसएस के गुंडे हैं, ये हाफ पैंट वाले लोग हैं, इनको क्या मतलब है, माताओं बहनों के सामने हाफ पैंट पहन के घूमने वाले लोग हैं, इनको क्या मतलब है संविधान से। तो हम लोग जो ये शिक्षा मंत्री हैं कि आ, सतीश द्विवेदी जी, इनके विधानसभा में इनको चुनाव नहीं लड़ने देंगे। ऐसे
साथियों नमस्कार, आज हम जो है लखनऊ इको गार्डन में फिर से पहुंच आए हैं। 69000 शिक्षक भर्ती में जो घोटाला हुआ तो उसको दिखाने आए हैं। अब बात करने की कोशिश करेंगे, यहाँ पे जो है, अ, जो लोग धरना दे रहे हैं उनसे बात करने की कोशिश करेंगे, क्या कारण है जो है लंबा, अ, धरना चल रहा है लेकिन जो है योगी सरकार जो है न्याय नहीं दे रही है, क्या कहेंगे?
देखिए, योगी सरकार को न्याय देना पड़ेगा। तेईस नवंबर को हमारा आंदोलन है और विशाल आंदोलन है, इस सरकार को पलट देने वाला आंदोलन है। ये सरकार को समझ जाना पड़ेगा कि पीछे दलितों का हक अधिकार जितने जल्दी हो सके दे दें, नहीं तो ये पूरे विधानसभा चुनाव में मुद्दा होगा और प्रखर रूप से मुद्दा होगा। हम लोग जो ये शिक्षा मंत्री हैं कि आ, सतीश द्विवेदी जी, इनके विधानसभा में इनको चुनाव नहीं लड़ने देंगे, ऐसा हम लोग पूरा कोशिश करेंगे कि इनको चुनाव में उतरने नहीं देंगे अगर हमारा मुद्दा सॉल्व नहीं होगा। सबसे बड़ी बात, और विपक्ष पूरा लामबंद है इस मुद्दे को लेके। हम लोगों ने पाँच महीने यहाँ तपस्या की है, वो तपस्या आज पूरे देश में फैल गई है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ उत्तर प्रदेश में है, देश के आप बड़े-बड़े सामाजिक संगठन जो, जो पीछे दलितों की लड़ाई लड़ते हैं, पीछे दलितों के हक की लड़ाई लड़ते हैं, आपको पता है, सभी लोगों के पास ये मुद्दा पहुंच गया है। चाहे चंद्रशेखर जी हों, चाहे मंडल साहब हों, चाहे अब तो जिग्नेश मेवानी और तमाम बड़े-बड़े नेता कन्हैया और हार्दिक पटेल, सभी लोगों से बातचीत हो रही। इस बार का जो आंदोलन होगा बहुत विशाल आंदोलन होगा और डंके की चोट पे होगा। इनको बताएंगे हम कि क्या होती है हमारी हैसियत पीछे दलित। हम सिर्फ और सिर्फ कीड़े मकोड़े नहीं हैं, हमको वोट ना समझो, अगर वोट समझते हो तो हमें न्याय दे दो, अदरवाइज जिनकी वोट से आप जाके सरकार बनाए हो उन्हीं के उन्हीं के घर परिवार बच्चों के साथ आप घोटाला करो। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में कौन पीड़ित है? पिछड़े दलित। क्यों सवर्णों की सीटों पे नहीं घोटाला किया गया। करना चाहिए था ना उनको भी, लेकिन हमारी सीटों को लेके अपने जान पहचान वाले लोगों को दे दिया गया। ये कहीं ना कहीं देखिए अलोकतांत्रिक चीज़ें हैं। लोकतंत्र में हैं, अगर आप लोकतंत्र में हमारी वोट से आप सरकार बनाते हैं तो हमको आपको कंसीडर करना पड़ेगा। ये समझना पड़ेगा कि नहीं, पीछे दलितों के हक अधिकार को अगर हम मारेंगे तो ये पीछे दलित जाग गए हैं। वो दशक नहीं है। बाबा साहब ने मुझे जो हथियार दिया है, संविधान, वो संविधान में पूरी तरीके से प्रदर्शित है कि अपने हक अधिकार के लिए हम
संविधान में दिए हुए लोकतंत्र को जो है सरेआम हत्या की जा रही है और उसके बारे में क्या कहेंगे?
देखिए, संविधान में सरेआम लो, लोकतंत्र की हत्या ये लोग करेंगे ही, ये लोग कभी संविधान नहीं माने। ये आरएसएस के गुंडे हैं, ये हाफ पैंट वाले लोग हैं, इनको क्या मतलब है? माताओं बहनों के सामने हाफ पैंट पहन के घूमने वाले लोग हैं, इनको क्या मतलब है संविधान से? इनको संविधान इनको पढ़ने की क्या ज़रूरत है? ये तो बता देंगे जब जब चुनाव आएगा तो हमारे ये जो पिछड़े दलित हैं ये बताएंगे कि राम तुम्हारे भगवान थे और उन पर अत्याचार हुआ, हमको वोट दो, हम ही राम को बचाएंगे। तो राम को जब बचाएंगे, राम बेचारे खुद भगवान जिनको हम कहते हैं,
धर्म के नाम पर राजनीति करते हैं।
भैया राम को ये लोग भगवान कहते हैं और बताते हैं कि राम ही खतरे में है। हिंदू जब मुगल थे तब नहीं खतरे में थे, लेकिन जब चुनाव आता है तब खतरे में हो जाते हैं। और अब तो इनके पास एक कोविड है, हालांकि इतना डरे सहमे हैं लोग, जान गए हैं कि कोविड वोविड सिर्फ और सिर्फ जहां चुनाव का मौसम आता है वहां कोविड हो जाता है।
डेंगू भी बहुत बड़ा माहौल उसका चल रहा है।
हाँ, डेंगू का तो ये डे-, डेंगू इनके बस की बात नहीं है। डेंगू तो आदमी जानते हैं जो बीमार होगा वो जाएगा हॉस्पिटलाइज होगा, इनके तंत्र मंत्र और ज्ञान से नहीं डेंगू सही हो जाएगा। मैं स्वयं दस दिन एडमिट होके आया हूँ, डेंगू हो गया था, और हमारे विजय भाई ल-, लगातार संघर्ष कर रहे हैं, अभी भी हॉस्पिटलाइज ही हैं। लेकिन देखिए, ये आंदोलन समाज के आंदोलन है, सामाजिक लड़ाई है। इस लड़ाई को हम लोग कमज़ोर नहीं करेंगे। अगर हम लोग ये लड़ाई कमज़ोर कर देंगे तो पीढ़ी दर पीढ़ी हमारी कमज़ोर हो जाएगी। हमारे जो बच्चे आएंगे वो हमको गाली देंगे कि बताओ जो बाबा साहब ने हमको इतना अनमोल रतन दिया, सामाजिक बराबरी, जो ये दो परसेंट लोग हमें गाली देते थे, जाति सूचक गाली देते थे, हमें अपने घर में घुसने से मना करते थे, कुएं पे जाने से मना करते थे, तमाम ऐसे सार्वजनिक जगहों पे हमें अलाउ नहीं करते थे, लेकिन जब बाबा साहब ने हमें संविधान दिया तो मुझे ताकत मिली। उस ताकत के बदौलत आज हम लोग लड़ रहे हैं, यहाँ बैठे हैं। नहीं तो आते इनके लोग, पुलिस प्रशासन और ये सब सारी चीज़ें ना होती, इनके लोग आते भागो, पीछे दलित भी बैठते हैं क्या आंदोलन पे, पीछे दलित भी हक अधिकार लेते हैं क्या? और रही बात, हमें नौकरी ही ना मिलती, हम तो फॉर्म ही ना भर पाते। लेकिन बाबा साहब ने जो ये अनमोल रत्न दिया, इसके लिए हम लोगों को लड़ना चाहिए और देश और प्रदेश के युवाओं को आगे आना चाहिए। जिनको लगता है, कुछ लोगों को लगता है जो सक्षम हो गए हैं परिवार से, उनको लगता है कि आरक्षण अब ज़रूरत नहीं है, तो वो समझें, वो अपने माँ बाप, उन अपने दादा का, का देखें कि किस स्तर से कहाँ कहाँ किस स्टेप पे आरक्षण लेके इस स्टेप पे पहुँच पाए हैं कि आज बोलने लायक हो, आज फ्लाइट में चढ़ने लायक हो, आज हर जगह आंखें आंखें आंखों में आंखें डाल के बात करने लायक हो।
ये कोई ना समझे कि मैं सक्षम हूँ तो मेरा पूरा समाज सक्षम हो गया है।
अभी एक वीडियो देखने को मिला था जो है ओबीसी महासम्मेलन कर रहे थे केशव प्रसाद मौर्य जी, वहाँ पे जो है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती जो प्रोटेस्ट करने वहाँ भी पहुँच गए थे।
देखिए, वो निषाद मल्लाह बिंद केवट का सम्मेलन था, वहाँ हमारे भाई भी यहाँ निषाद मल्लाह बिंद केवट हैं। भाई अधिकार है उनका कि वहाँ जाएं, उनके हक अधिकार की मारी हुई है। और वहीं वहीं गुणगान कर रहे थे केशव प्रसाद मौर्य कि हम पिछड़ों को अधिकार दे दिए हैं, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग बना दिए हैं, ये है वो। तो हमारे लोग गए, बताने लगे, ये वीर सिंह यादव हैं, बोले वहाँ कि बताइए ये राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की रिपोर्ट है और हम लोग 140 दिन से बैठे हैं, कोई नहीं सुना। तो कहा हाँ, हाँ, तुम लोग सपा के आदमी हो, किसी दूसरे पार्टी के आदमी हो, ये है तुम लोग यहाँ। तो बताए कि भैया यहाँ बिंद मल्लाह केवट भर सब लोग हैं, जब तुम लोग उन्हीं का सम्मेलन कर रहे हो, उन्हीं को न्याय दिलाने की बात कर रहे हो, तो हम भी उसमें पीड़ित हैं, हमको भी न्याय दे दो। तो जय भारत माता की, इंकलाब, यही जय श्री राम। इससे हम ये बता रहे हैं, ये अच्छी बात है कि हमारे लोगों को आईना दिखा रहे हैं कि जय श्री राम और भारत माता की जय कर देने से सब कुछ सही हो जाता है, हमारे पीछे दलितों को न्याय मिल जाता है, हमारे पीछे दलितों को कांवर ले जाने से यात्रा, कांवर यात्रा करेंगे, नवरात्रि का पूरे नौ दिन व्रत रहेंगे, जब कमाएंगे नहीं, छठ है, देखिए हमारे जितने पीछे दलित है ले लेके दौड़ा, अपना बिजनेस छोड़ के, अपनी कमाई छोड़ के, अपना घर परिवार छोड़ के भूखे प्यासे मर रहे हैं। अरे भूखे प्यासे हो तुम्हें डेंगू हो जाएगा, कौन तुम्हें बचाने आएगा? अगर मान रहे हैं कि भगवान है तो ये भगवान क्या मर गए हैं कि 140 दिन से यहाँ भूखे नंगे हम लोग बैठे हैं, ना कपड़ा है ना कंबल है, कि, कि, किन किन परिस्थितियों से यहाँ बैठे, क्या भगवान नहीं देख रहे हैं? अरे भगवान को देखना चाहिए था। हम भी बड़ी बड़ी अगरबत्ती जलाते, बड़े बड़ा भोंपू में चिल्लाते कि यहाँ पता नहीं कौन से ब्रांड वाले भगवान आए थे, हमको न्याय दे के चले गए।
तो इसके लिए आप लोग हवन क्यों नहीं करवाते हैं?
बात यहाँ देखिए, बात बात यहाँ ये नहीं है कि मैं मैं नास्तिक हूँ तो ये बोल रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ भगवान है, सब कुछ है। वो देखो बाबा बैठे हैं, बाबा यहाँ मर जाएंगे लेकिन भगवान नहीं आ रहे हैं उनको बचाने। बाबा कल पीला से सफ़ेद पहन लिए।
नहीं, वो बैठे रहेंगे तो क्या खाने को मिल जाएगा इनको?
अरे वही मैं कह रहा हूँ ना, वो बाबा की पीड़ा है, बाबा जानते हैं कि भगवान कोई नहीं है। जब कमाओगे तब खाओगे, जब नहीं कमाओगे तो दर दर भटकोगे। और हक अन्याय की सर, इस सरकार हकमारी लोगों की, चाहे जो हो परेशान हो, किसान है, युवा है, बेरोजगार हैं, पिछड़े हैं, दलित हैं, सारा वर्ग परेशान है सिर्फ और सिर्फ इस वजह से। हाँ मस्त हैं इसमें अडानी हैं, अंबानी हैं, ये लोग मस्त हैं, क्योंकि इनको क्या चाहिए, इनको अच्छा इनका बिजनेस चल रहा है, अच्छा सिस्टम चल रहा है। हाँ हम कह रहे हैं कि सब कुछ सही है, अडानी अंबानी सही है, तो मोदी को क्यों इतना महंगा खर्च करके, इतना व्यवस्था करके, अरे अडानी अंबानी भी सुरक्षा में चलते हैं, उन्हें प्रधानमंत्री बना दिया जाए, क्यों चुनाव ना कराते हो? और देखिएगा कि लोकतंत्र खतरे में है, आने वाले समय में ये लोग बोलेंगे कि भारतीय जनता पार्टी इतना अच्छा, चूँकि इनके पास इतना तंत्र है, हर घर से बाहर निकलोगे होर्डिंग में दिखता रहेगा कि दमदार काम, भाजपा सरकार, ये है फलानवा, तो लोग हमारे क्या जानेंगे? जैसे टीवी में जो दिखाया जाएगा।
क्या लगता है इस आंदोलन का जो है असर पड़ेगा चुनाव में योगी जी?
अरे आंदोलन से इनकी सरकार गिरेगी। मैं कह तो रहा हूँ कि आंदोलन, इनकी सरकार, इनके अधिकारी, इनके मंत्री सब बौखलाए हुए हैं। अरे यार ये लोग तो हम सोचे थे मजाक में दस बीस दिन रहेंगे भाग जाएंगे, तो हम लोगों ने भी बता दिया है या तो हमको नौकरी मिलेगी या तो तुम्हारी सरकार गिरेगी। पता है ना अखिलेश की सरकार क्यों गिरे थी? त्रिस्तरीय जो आरक्षण का व्यवस्था में डिस्टर्बेंस किए थे। तो आरक्षण ये बहुत बड़ी लड़ाई है, ये पीछे दलितों की हक मारी की लड़ाई है। और ये समझिए कि हम पचासी परसेंट हैं और हमारे जागे हुए पाँच परसेंट लोग हैं, तो लड़ाई पाँच परसेंट और ये जो दस परसेंट पंद्रह परसेंट है इनकी है। जिस दिन हमारे अस्सी परसेंट और जाग जाएंगे ना, उन्हीं अस्सी को जगाने के लिए हम बैठे हैं। जिस दिन हमारे अस्सी, उस दिन लड़ाई लड़ने के लिए काबिलियत नहीं, यही हमारा पैर और धोएंगे पोछेंगे, ये स्थिति है।
चुनाव आते ही जो है पैर धुलते हैं, सब कुछ करते हैं, पैसा बांटते हैं, सब क्या?
भाई ये, ये हमारे पीछे दलितों को समझना चाहिए ना कि पूरे पाँच साल अगर दो हज़ार ढाई हज़ार में हमारा जीवन बीत जाए तो पूरे पाँच साल दो हज़ार ढाई हज़ार एक साड़ी, पता नहीं जो लुभावने होते हैं कि दस लाख पंद्रह लाख। अरे ये भाजपा सरकार जब गुजरात से चली थी तो पंद्रह पंद्रह लाख दे लोग बोली, खाता खुलवाए बेचारे लाइन में लगे, जो घर का पैसा था उसमें डाल दिए, सरकार उससे मौज काट रही। आ,
अभी और एक जुमला चल रहा है जो लैपटॉप और टेबलेट वाला, क्या लगता है मिलेगा?
अरे ये तो हम कह रहे हैं ना, अगर ये ये युवाओं को आगे बढ़ाना चाहते हैं तो अभी इनकी सरकार अभी दे दें। क्यों कह रहे हैं कि हमारी सरकार बनेगी तो देंगे? हम कह रहे हैं अभी दे देना। लैपटॉप देना था, ये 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 पढ़े लिखों का लोगों का काम है। लैपटॉप टैबलेट बाबा चला लेते हैं क्या? लैपटॉप कैसे देंगे? जब वहाँ जाएंगे मंच पे तो कैसे देंगे? डिब्बा पकड़ा देंगे क्या? बाबा को चलाने आता है क्या? पहली बात, एक उत्तर प्रदेश के मुखिया हैं, उत्तर प्रदेश को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। उत्तर प्रदेश ऐसा है कि सात देशों के बाद उत्तर प्रदेश एक देश में गिनती की जाती है कि देश के बराबर है, उस देश को ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो इनको समझना चाहिए कि एक चोला पहन के ऐसे लैपटॉप कंप्यूटर नहीं दे देंगे। तमाम ऐसे जो इनको बोले, शिक्षक बोलते हैं, बताइए शिक्षक नहीं बोल पाते, शिक्षक बोलते हैं, ये हमको न्याय दे देंगे? जो स्वयं नहीं पढ़ा है, जो सिस्टम नहीं, जो हर हमेशा जाति गुंडई, लोगों को हिंदू मुस्लिम कराना, इन सब चीज़ों पे तमाम कितने मुकदमे थे, क्यों अपने मुकदमे हटा लिए योगी जी? योगी जी क्यों हटा लिए? हमारे ऊपर बताइए, छब्बीस साल की उम्र में मैंने मच्छी नहीं मा, मारा होगा, मक्खी नहीं मारा होगा। गुंडा एक्ट है, गैंगस्टर है, हिस्ट्री सीटर है। गैंगस्टर किसके ऊपर होता है?
हमारा झुंड हो, पचास लोगों का मर्डर किए हो।
योगी जी जो है साधु हैं, संन्यासी हैं, तो इनको जो है मठों में रहना चाहिए।
अरे कौन कहता है?
कौन कह रही जो है लोकतंत्र में?
कौन कहता है योगी जी साधु संन्यासी हैं? साधु संन्यासी कौन होता है? साधु संन्यासी वो होता है मंदिरों में बैठे, मठों में बैठे, जाके नेपाल में पहाड़ों पर्वतों पर है। ये नहीं है, ये सब सत्ता का सुख भोग रहे हैं, सारी सारा जो, जो जीवन का सुख होता है वो भोग रहे हैं। कहाँ ये, कहाँ बाबा हैं, किस एंगल से बाबा, क्या बाबा की परिभाषा क्या होती है? ये बाबा लग रहा है बाबा, ये बाबा है ना, बाबा बैठा है, देखो दीनहीन असहाय, ये बाबा है। उनके पास सारा लाव लश्कर सिस्टम है। आज जिसको चाहे उठवा लें, जिसको चाहे जो खाएं पहने, तपस्या कर रहे हैं बाबा। बाबा लोगों को गुमराह कर रहे हैं, उत्तर प्रदेश को गर्त में डाल रहे हैं, यहाँ लोगों में सांप्रदायिक दंगा करवा रहे हैं। आज देखिएगा चुनाव आएगा, जिस दिन भारतीय जनता पार्टी चुनाव में उतरेगी कितने दंगे करवाएगी, सारे इम्प्लांट कराइए दंगे।
इस जो, जो है लड़ाई को, जो ये आपका प्रोटेस्ट चल रहा है, कहाँ तक ले जाएंगे न्याय के लिए?
हम तो कहते रहे हैं या तो हमें न्याय मिलेगा या हम सरकार उलटने का काम करें, आचार संहिता लगेगी, यहाँ से झोली झामरी एक दो लोगों को बैठा के हम लोग विधानसभाओं में उतरेंगे। हमारे देखे हैं ना कि यहाँ लाखों लोग उतरे थे, वो लाखों लोग संपर्क में हैं, सबके साथ मिल के ये सरकार हटाने का काम करेंगे। जब सरकार इनकी हट जाएगी तब नौकरी लेंगे। जो लोकतांत्रिक रहेंगे, नहीं रहेंगे तो उनके खिलाफ भी लड़ेंगे। हम लोग लड़ने वाले लोग हैं, हम लोग बता तो रहे हैं संविधान को मानने वाले लोग हैं, संविधान को बचाने वाले लोग हैं, बाबा साहब के रहबर वाले कौम के लोग हैं हम लोग।
जैसा कि आप लोगों ने सुना, ये लड़ाई 145 दिनों से चली आ रही है और जब तक न्याय नहीं मिलेगा और लम, लंबी लड़ाई जाएगी और लड़ाई तब तक रहेगी जब तक न्याय नहीं मिलता है, और न्याय नहीं मिलेगा तो सरकार पलटने का काम करेंगे यहाँ के युवा जो।